हेलो व्यूअर्स, फिर से स्वागत है आपको मेरे चैनल TechTrick Review में। दोस्तों, काफी टाइम से मैं अपने चैनल में एक के बाद एक side by side comparison video डाल रहा हूँ। बहुत सारे साउंड बार्स का मैंने कंपैरिजन वीडियो डाला है, सब कुछ कवर अप किया है। तो आज मैं एक दो फ्लैगशिप साउंड बार लेकर आया हूँ LG का, जो बहुत ही जाना पहचाना सा साउंड बार है। LG का SC9S, जो बहुत पॉपुलर साउंड बार है, 3 अप स्पीकर के साथ, और उसके साथ कंपेयर करेंगे LG का most popular sound bar LG SP8A, जो बहुत लोगों ने खरीदा है, लेकिन इसमें कुछ कुछ कौन से कुछ प्रॉब्लम्स हैं, तो इन्हीं को डिस्कस करेंगे और आपको बताएंगे कि इनमें से कौन सा वाला ज्यादा अच्छा होगा। और दोस्तों, मैंने इसका इंडिविजुअल रिव्यू वीडियो भी मेरे चैनल में डाला हुआ है, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो वो वीडियो आप चैनल में जाके देख सकते हैं। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और पास बेल आइकन को भी दबा दीजिए। तो व्यूअर्स, LG SC9S ये दुनिया का दूसरा ऐसा साउंड बार है जिसमें तीनों अप फायरिंग स्पीकर्स हैं, मतलब तीनों एटमॉस चैनल्स मिलते हैं आपको, और दाम जो है बिल्कुल बजट के अंदर है। पहला जो साउंड बार है वो LG का s95qr है, उसका भी मैंने इंडिविजुअल रिव्यू मेरे चैनल में डाला हुआ है, अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो वो वीडियो आप जाके देख सकते हैं। तो उसका जो प्राइस है वो ज्यादा है क्योंकि उसका चैनल ज्यादा है और उसके स्पेसिफिकेशन जो है वो भी बहुत ज्यादा है, और लेकिन ये बजट फ्रेंडली ऑप्शन है। इसमें आपको स्टैंड अलोन साउंड बार का ऑप्शन मिल जाता है और उसमें ही आपको तीनों अप फायरिंग स्पीकर का सेटअप मिल जाता है। और दूसरा है हमारा LG SP8A, ये भी बहुत ज्यादा पॉपुलर प्रोडक्ट है इंडियन मार्केट में, बहुत लोगों ने इसको खरीदा है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसमें आपको दो एटमॉस चैनल मिल जाते हैं, लेकिन इसका जो साउंड क्वालिटी है ये मरीडियन टेक्नोलॉजी के साथ आता है और इसका साउंड क्वालिटी जो है वो बहुत ही ज्यादा अच्छा है। तो पहले मॉडल के बारे में डिटेल में जान लेते हैं दोस्तों। मॉडल SC9S का जो है वो तीनों अप फायरिंग स्पीकर्स के साथ आता है और सामने की तरफ आपको सेंटर लेफ्ट राइट चैनल्स मिल जाते हैं और एक आता है आपका सबवूफर। तो कुल मिला के इसका हो जाता है 3.1.3 और उसके साथ ये 400 वाट के साथ आता है। स्क्रीन आपको फ्रंट में मिलता है, लेकिन दोस्तों इन दोनों साउंड बार में ही आपको साइड में कोई स्पीकर सेटअप नहीं मिलता है। तो साइड में जो चैनल्स है वो आपको इन दोनों साउंड बार में भी देखने को नहीं मिलेगा। और उधर LG SP8 है, ये आपका आता है 3.1.2 चैनल्स के साथ। सेम फ्रंट में आपको तीनों चैनल सेंटर लेफ्ट राइट और ऊपर में दो एटमॉस चैनल्स मिल जाते हैं। तो सब ऊपर मिला के इसका चैनल हो जाता है 3.1.2 और इसका जो वाटेज है वो 420 वाट का है। तो ये हो गया आपका मॉडल। स्क्रीन दोनों का ही फ्रंट में है पैकेजिंग दोस्तों सब कुछ मिलता है आपको SC9S के साथ। मतलब LG बहुत कम ऐसे साउंड बार्स है जिनमें HDMI cable include करता है, लेकिन इस साउंड बार के अंदर भी आपको HDMI cable included मिल जाता है। और उसके साथ साथ इसमें आपको वॉल माउंट ब्रैकेट्स, आपका रिमोट बैटरी, साउंड बार, उसके साथ यूजर मैनुअल, सब कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिल जाता है। लेकिन SP8A में आपको कोई भी HDMI cable देखने को नहीं मिलता है, आपको ऑप्टिकल केबल के साथ सारा एक्सेसरीज आपको उसमें भी मिल जाता है। और SC9S में एक और अच्छा ऑप्शन है जो कि जिनके पास OLED model है LG का C2 और C3, ये उसके साथ मतलब बहुत ही ज्यादा अच्छे तरीके से काम करता है, कंपैटिबल डिवाइस है। तो उसके लिए इसके साथ एक वाव ब्रैकेट्स आता है। ये ब्रैकेट स्पेशली बना हुआ है LG C2 और C3 TVs के लिए, जिनके घर में ये TVs मौजूद है वो इस ब्रैकेट के साथ टीवी के साथ ही साउंड बार को अलग से अटैच कर सकते हैं। तो ये ब्रैकेट सिर्फ उन टीवी मॉडल्स के लिए ही बने हुए हैं जो आपको पैकेट के अंदर मिल जाएगा। कनेक्टिविटी दोस्तों, कनेक्टिविटी में इसमें सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। दोनों साउंड बार में ही आपको ब्लूटूथ 5.0 का ऑप्शन मिल जाता है, उसके साथ साथ आपको वाईफाई भी मिल जाता है। वाईफाई एसोसिएटेड जितने सारे टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे आपका स्पॉटिफाई कनेक्ट, एयरप्ले 2, आपका क्रोमकास्ट, एलेक्सा असिस्टेंट, सब कुछ आपको इसमें देखने को मिलेगा। तो कनेक्टिविटी में कोई भी कॉम्प्रोमाइजेशन आपको देखने को नहीं मिलेगा। अभी आते हैं दोस्तों मेन थिंग फीचर्स। फीचर्स में आपको ऑलमोस्ट सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। SC9S में आपको Dolby Atmos DTS-X, उसके साथ साथ आपको 4K pass through, उसके साथ आपको इसमें वाव और क्रेस्टा का ऑप्शन मिलता है। अगर आपके पास LG OLED C2 C3 है, ये उसके साथ कंबाइन होके टीवी के जितने सारे स्पीकर्स है उसको भी इसके साथ कनेक्ट कर लेता है और आपका एक अलग ही इमर्सिव एक्सपीरियंस कराता है। उसके साथ वावकास्ट का ऑप्शन है। वावकास्ट एक छोटा सा डिवाइस है जिसको आपको टीवी के साथ कनेक्ट करना है, तो ये जो साउंड बार है ये वायरलेसली टीवी के साथ कनेक्ट हो जाता है अगर आपके पास एक LG TV है तो। वावकास्ट क्या है इसके बारे में मैंने डिटेल में वीडियो बनाया हुआ है, आप लोग जाके उसको देख सकते हैं। बेसिकली वायरलेस एटमॉस को चलाने वाला एक डिटेक्ट डिवाइस है, इसके बारे में मैंने डिटेल में डिस्कस किया है उस वीडियो में, आप जाके देख सकते हैं। उसके साथ साथ इसमें वेरिएबल रिफ्रेश रेट और ऑटो लो लेटेंसी मोड का ऑप्शन दिया हुआ है, मतलब ER का पूरा पूरा सपोर्ट आपको इसमें देखने को मिल जाता है। गेमिंग का जो एक्सपीरियंस है वो और भी ज्यादा अच्छा होने वाला है क्योंकि वेरिएबल रिफ्रेश रेट जो है वो गेमिंग के टाइम बहुत ही ज्यादा काम आता है। उसके साथ SP8A में भी आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं, Dolby Vision, Dolby Atmos, 4K pass through सब कुछ मिल जाता है, लेकिन इसमें आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट नहीं मिलता है और ऑटो लो लेटेंसी मोड का ऑप्शन नहीं मिलता है और वायरलेस एटमॉस टेक्नोलॉजी भी नहीं देखने को मिलता है। लेकिन दोस्तों इसमें मरीडियन टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है जो आपको SC9S में नहीं देखने को मिलता है। और मरीडियन टेक्नोलॉजी जो है बहुत ही इफेक्टिव और अच्छा टेक्नोलॉजी है। जितने सारे साउंड बार्स होते हैं LG का, उनमें जितने सारे आपका साउंड मोड्स होते हैं, सभी मोड्स के अंदर मैं दोस्तों मरीडियन को प्रेफर करता हूं। मैं LG SP11RA use करता हूं, उसमें भी मैं हमेशा मरीडियन को चूज करके रखता हूं। इवन AI sound pro से भी मुझे मरीडियन ज्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि उसमें जो है आपका साउंड बिल्कुल बैलेंस तरीके से प्रोवाइड होता है और आपका जो वॉइस का जो इशू होता है, वॉइस का भी बहुत ही ज्यादा लगता है, तो इन सारे प्रॉब्लम्स को बैलेंस कर देता है और आपको एक इमर्सिव साउंड क्वालिटी प्रोवाइड करता है। तो ये जो टेक्नोलॉजी है बहुत इफेक्टिव है। अगर मरीडियन नहीं होगा तो आपको AI sound pro में स्विच करना पड़ेगा और AI sound pro मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि उसमें वॉइस बहुत ही ज्यादा बूस्ट हो जाता है, वॉइस बहुत ज्यादा सुनाई देता है, तो उस वजह से कान में बहुत ही ज्यादा प्रॉब्लम होता है। तो मरीडियन टेक्नोलॉजी बहुत जरूरी है, ये आपको SP8A में देखने को मिल जाता है, लेकिन SC9S में आपको ये टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिलेगा। उसके साथ दोस्तों दोनों में ही आपको ऐप का सपोर्ट मिल जाता है। ऐप से आप LG soundbar app install करके दोनों साउंड बार को वहां से कंट्रोल कर सकते हैं और सारे फीचर्स इंक्लूडिंग रिमोट फैसिलिटी भी आप ऐप के साथ यूज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास LG का टीवी है तो टीवी के जो रिमोट है, टीवी के रिमोट से ही आप साउंड बार को कंट्रोल कर सकते हैं। सारे जो फीचर्स है ऑलमोस्ट सभी फीचर्स को यूज कर सकते हैं, volume up and down, switching, सब कुछ यूज कर सकते हैं। तो ये सारे फीचर्स आपको टीवी के रिमोट में ही ऑप्शन मिल जाता है। तो सेपरेटली आपको ऐप या साउंड बार का जो रिमोट है वो यूज करने की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे मैं भी टीवी के रिमोट से ही पूरा सारा कुछ कंट्रोल कर लेता हूँ, मुझे साउंड बार का जो रिमोट है वो हाथ लगाना नहीं पड़ता है और उसके साथ मुझे ऐप भी उतना ज्यादा यूज नहीं करना पड़ता है। सिर्फ कनेक्टिविटी अगर कोई इशू होता है, वाईफाई चला जाता है या लोड शेडिंग हो जाता है, उस टाइम पे मुझे साउंड बार को कनेक्ट करने के लिए ऐप यूज करना पड़ता है। इसके साथ दोस्तों SC9S में एक और ऑप्शन है जो आपको SP8A में नहीं मिलेगा, वो है IMAX enhance technology. ये LG ने SC9S में और उसके पहले जो s95qr model निकला था LG का, इसमें इंक्लूड किया गया है। ये IMAX enhance technology कुछ ऐसे काम करता है कि IMAX ratio के जितने सारे मूवीज हैं ये उसको पास थ्रू करने का इसमें कैपेबिलिटी होता है। 4K pass through होता है, डॉल्बी विजन, HDR10, ये सारा ऑप्शन तो आपको ऑलरेडी मिल जाता है। पहले भी जितने सारे साउंड बार्स थे उसमें ये ऑप्शन थे, लेकिन IMAX enhance का पास थ्रू का ऑप्शन किसी साउंड बार में नहीं था। तो ये LG ने s95qr model से ऑनगोइंग जो मॉडल्स आ रहे हैं फ्लैगशिप साउंड बार का, उनमें ये इंक्लूड हो रहा है, तो इसमें भी आपको वो टेक्नोलॉजी देखने को मिल जाएगा। लेकिन SP8A जो है वो थोड़ा सा पहले का मॉडल है, तो इसमें आपको ये टेक्नोलॉजी देखने को नहीं मिलेगा। नेक्स्ट आते हैं दोस्तों कॉन्स।
SC9S में पहला कॉन ये है कि इसमें आपको रेयर किट इसके साथ नहीं मिलता है, ऑप्शनल रहता है, सेपरेटली आपको इसको खरीदना पड़ता है। और सेपरेट एक्सेसरी खरीदना मतलब ज्यादा पैसा खर्च करना, मतलब प्राइस जो है वो ज्यादा इंक्रीज हो जाता है। अगर पैकेज के साथ इंक्लूडेड रहता है तो प्राइस बहुत ही कम हो जाता है, तो ये प्रॉब्लम इसके साथ है। और इसमें आपको मरीडियन टेक्नोलॉजी नहीं मिलता है, ये उससे भी मुझे लगता है कि बड़ा प्रॉब्लम है। मरीडियन टेक्नोलॉजी होना बहुत ज़रूरी था और जहाँ पे LG इसमें इतने सारे फीचर्स को इंक्लूड कर रहा है उस वजह से मरीडियन तो इसमें होना ही चाहिए था, लेकिन पता नहीं क्यों LG ने इसमें मरीडियन टेक्नोलॉजी नहीं दिया है, तो ये भी मुझे बहुत बड़ा कॉन इसमें लगा है। उसके साथ दोस्तों इसमें high resolution audio, high res audio का सपोर्ट भी आपको इसमें देखने को नहीं मिलेगा, जो आपको SP8A में देखने को मिल जाएगा। तो ये जो मरीडियन और हाई रेस का ऑप्शन है ये आपको SP8A में देखने को मिल जाता है, लेकिन आपको SC9S में नहीं मिलता है। नेक्स्ट आते हैं SP8A। SP8A में दोस्तों इसमें भी जो कॉन्स है वो भी बहुत बड़ा बड़ा प्रॉब्लम है। पहला तो ये है कि SC9S में आप ऑप्शनली रेयर किट को ऐड कर सकते हैं, लेकिन SP8A में आप ऑप्शनली भी ऐड नहीं कर सकते। मैंने बहुत बार मेरे वीडियो में बोला है SP8A के बारे में कि रेयर किट इसके साथ मौजूद नहीं है, फिर भी लोग चैनल में कमेंट्स करते हैं, बहुत ज्यादा comment मेरे पास आता है कि SP8A के साथ कौन सा रेयर किट फिट होगा। दोस्तों SP8A के साथ कोई भी रेयर किट फिट नहीं होगा। SP8YA जो मॉडल है उसके लिए रेयर किट अवेलेबल है, जो SP8S model है वो वाला रेयर किट इसके साथ फिट हो जाता है, लेकिन SP8A के लिए कोई भी रेयर किट अवेलेबल नहीं है। SC9S के लिए जो रेयर किट आता है वो SPQ8S model है, उसको आप कनेक्ट कर सकते हैं, लेकिन SP8A के लिए कोई भी रेयर किट अवेलेबल नहीं है, LG ने नहीं रखा है। तो इसको आपको हमेशा ही whole life standalone sound bar के तरह ही यूज करना पड़ेगा, बाद में आप इसको ऐड नहीं कर सकते। नेक्स्ट ऑप्शन दोस्तों, इसमें कोई भी HDMI cable included नहीं रहता है, तो अलग से आपको साउंड बार खरीदने के बाद भी एक्स्ट्रा 1,500 से 2,000 रुपए खर्च करने पड़ेंगे HDMI cable लेने के लिए। और HDMI cable कौन सा ज्यादा अच्छा होगा LG के लिए, उसके लिए मैंने सेपरेट वीडियो बना के रखा है, वो वीडियो आप जाके देखिए, उसके बाद ही आप HDMI cable खरीदो, क्योंकि मैंने भी HDMI cable पहले खरीद दिया था और वो ठीक तरीके से काम नहीं कर रहा था, तो मुझे दोबारा एक और HDMI cable खरीदना पड़ा। तो प्लीज वीडियो को देखिए ताकि आपको वो एक्स्ट्रा खर्चा ना करना पड़े। उसके साथ इसमें आपको वेरिएबल रिफ्रेश रेट का ऑप्शन नहीं मिलता है, लेकिन दोस्तों अगर आप गेमिंग के लिए उतना ज्यादा इसको यूज नहीं करेंगे तो आपको इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। मेन चीज आपका साउंड है, और साउंड में स्टैंड अलोन साउंड बार के लिए जितने सारे ऑप्शन जरूरी होता है वो SP8A में आपको अवेलेबल मिल जाता है।
अब आते हैं दोस्तों कंक्लूजन। कंक्लूजन में पहले मैं प्राइस थोड़ा बता देता हूँ। प्राइस जो है वो SC9S का आपको अभी मार्केट में प्राइस मिल जाता है 34,990, मतलब अराउंड 35,000, और LG SP8A आपको मिल जाता है अराउंड 25,000, 2400, 24,990। तो प्राइस के अकॉर्डिंग जो फीचर्स आपको दिया जा रहा है, मैं समझता हूँ दोस्तों एकदम जस्टिफाइड है। प्राइस ऐसा नहीं है कि ज्यादा है, प्राइस एकदम जस्टिफाइड है। जो जो फीचर्स आपको इसके साथ मिल रहा है, जो स्पेशल चीजें आपको इसके साथ मिल रहा है, तो उस हिसाब से प्राइस एकदम जस्टिफाइड है। लेकिन डिसीजन आपको लेना है, क्योंकि मरीडियन टेक्नोलॉजी बहुत इंपॉर्टेंट होता है दोस्तों, जो आपको SP8A में मिलता है, लेकिन SC9S में आपको रेयर किट का ऑप्शन मिल रहा है, वो भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो आपको SP8A में नहीं मिलता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये अपने हिसाब से आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपके लिए प्रेफरेंस कौन सा है। अगर आप एक प्लग एंड प्ले सिस्टम चाहते हैं, कॉम्पैक्ट चीज चाहते हैं, कॉम्पैक्ट सेटअप चाहते हैं, तो आप SP8A की तरफ जा सकते हैं। लेकिन अगर आप इमर्सिव एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, फ्यूचर में रेयर किट को ऐड करना चाहते हैं या रेयर किट के साथ ही प्रोडक्ट को परचेस करना चाहते हैं, तो SC9S आपके लिए बेटर होगा। उसमें आपको कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाते हैं, जैसे IMAX option का मिल जाना, उसके साथ आपका इसमें वायरलेस एटमॉस टेक्नोलॉजी, ये सब चीजें भी आपको इसमें एडेड एडवांटेज मिल जाता है। और इसके साथ 3 एटमॉस चैनल्स मिल जाते हैं, तो जो हाई चैनल का जो इफेक्ट्स है, हाइट का इफेक्ट्स आपको और भी ज्यादा इसमें सुनने को मिलेगा। लेकिन दोस्तों अगर सिर्फ स्टैंडअलोन साउंड बार के बारे में मैं बात करूं, ऑल ओवर मतलब सब कुछ अगर देख के हम सोचे तो उस हिसाब से कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगता है कि SP8A थोड़ा सा बेटर है, क्योंकि इसमें साउंड के मामले में जो जो जरूरी चीजें होता है, हाई रेस ऑडियो, मरीडियन, और इसमें भी आपको 2 एटमॉस चैनल्स मिल जाता है, तो एक एक्स्ट्रा एटमॉस चैनल से उतना ज्यादा कुछ फायदा होने वाला नहीं है दोस्तों। और हम बहुत कम ऐसे कंटेंट देखते हैं जिसमें हाई चैनल्स उतना ज्यादा इफेक्टिव रहता है और हाई चैनल्स का काम रहता है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो नॉर्मली यूज अगर आप करेंगे तो 90% कंटेंट जो हम देखते हैं उस हिसाब से SP8A sound के मामले में बेटर है स्टैंडअलोन साउंड बार के कंपटीशन में। तो ये टोटली आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपका प्रेफरेंस क्या है, क्या कौन कौन सी चीजें आपको जरूरत है, तो उस हिसाब से आपको डिसीजन लेना पड़ेगा। तो व्यूअर्स, आशा करता हूं कि मैंने इस साउंड बार के बारे में आपको पूरा पूरा इंफॉर्मेशन दिया है। और अभी भी अगर आपके मन में कुछ कंफ्यूजन है इन दोनों साउंड बार्स के लिए तो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब जरूर दूंगा। और अगर आपको मेरा ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए, comment कीजिए और ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए। और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बेल आइकन को भी दबा लीजिए। तो thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।